वेल्कम टू स्पोर्ट सरीना साथियों वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला आपसे रिक्वेश्टे की वीडियो पूरा देखिएगा गाइस पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि IPL 2021 अब नहीं खेला जाएगा यानि रद्ध हो चुका है ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि अब IPL के बाकी बचे हुए मैच कब और कहां होंगे इसको लेकर BCCI की ओर से साफ तोर पर अभी कुछ भी नहीं कहा गया है ऐसे में संबाबना कम ही है कि IPL हाल फिलाल हो पाएगा IPL 14 सस्पेंड हो गया है और इसके जल्द फिर से सुरूँ होने की संबाबना नहीं है BCCI की ओर से कहा गया है कि सभी स्टेक होलडर और खिलाडियों और उनके परिवार को ध्यान में रखकर ये फ्यसला किया गया है BCCI ने ये भी कहा है कि सभी खिलाडी ततकाल अपने घर चले जाएं और अपना और अपने परिवार का ध्यान रखे इसे साफ है कि BCCI अब बचे हुए IPL के मैच कराने में कोई जल्द बाजी नहीं करना चाहता अगले महिने यानी जून में टीम इंडिया को विस्ट्रेस्ट चेंपियंशिप के लिए इंग्लेंड जाना है जहां भारत और न्यूजिलेंड के बीच विस्ट्रेस्ट चेंपियंशिप का फाइनल खेला जाएगा यानी जून में IPL नहीं हो सकता गाइड इसी साल यानी 2021 में ही अक्टूबर नमंबर में T20 वर्ड कप होना है इसमें अभी करीब पांच महिने का वक्त है अभी तक रपोर्ट के अनुशार विस्ट्रेस्ट कप 2021 भारत में ही होगा अलाकि इसके लिए UAE यानी संयुक्त अरब अमीरात को भी बिकल्ब के तोर पर रखा गया है यानी UAE भी एक option हो सकता है कि वहाँ पर T20 वर्ड कप का आयोजन हो सके इस विस्ट्रेस्ट कप के लिए दुनिया बर की टीम में भारत आएंगी और उमीद की जानी चाहिए कि तब तक कोरोना पर भी काफी हद तक लगाम लगाई जा सकेगी हो सकता है कि विस्ट्रेस्ट कप से ठीक पहले बचे हुए मैच करा लिए जाएं IPL अगर इसी फॉर्मेट पर हुआ तो BCCI को 30-35 मैच कराने पड़ेंगे अगर एक दिन में दो मैच कराएं जाएं तो यह मैच 15 दिन में हो सकते हैं ऐसे में IPL 2021 भी हो जाएगा और खिलारियों की विस्ट्रेस्ट कप से ठीक पहले प्रैक्टिस भी हो जाएगी तो साथियों आपको कैसा लगा यह वीडियो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं फिलाल के लिए इतना ही for more videos stay connected